चलिए आज हम लोग cloze test का काम करेंगे, ठीक है बच्चे। cloze test आपने पहले भी कहीं पढ़ा होगा, सुना होगा, नहीं भी सुना होगा तो आज पहली बार देखते हैं। Cloze test, C L O J D, cloze test. अब यहाँ पे हम जानने का प्रयास ये करते हैं कि cloze test जो वर्ड है, क्या वाकई कोई क्लोज वर्ड होता है, ये जानते हैं हम लोग पहले, है ना। देखो cloze test ये जान लो कि आपके एग्जाम में, जैसे आप एसएससी, सीपीओ किसी एग्जाम की तैयारी करते हो, पहले ये जान लो कि cloze test कहाँ नहीं पूछेगा आपके एग्जाम में। यूपीएससी की अगर तैयारी करते हो तो यूपीएससी में cloze test नहीं पूछता, यूपीएससी में cloze test नहीं पूछता, यानी यूपीएससी एग्जाम में cloze test नहीं आता। आप एग्जाम देते हो सीपीएफ का, सीएपीएफ बोलते हैं उसको, है ना, असिस्टेंट कमांडेंट, वहां पे cloze test नहीं पूछता। आप कोई भी स्टेट पीसीएस देते हो, पीसीएस है ना, पब्लिक सर्विस कमीशन पीएससी, तो वहां पे cloze test नहीं पूछता। यानी किसी भी उस तरह के हाई रैंक एग्जाम में आपके cloze test क्वेश्चंस डायरेक्ट नहीं होते। कॉम्प्रिहेंशन के अगले चरण को हम cloze test कहते हैं। कैसा होता बताऊंगा, पहले समझा दूं कहाँ पूछे जाते हैं। आप अगर एसएससी की तैयारी करते हो, कितने बच्चे एसएससी की तैयारी करते हो, हाथ उठाओ, इतने बच्चे एसएससी, बाकी सब ऐसी, अच्छी बात। तो एसएससी की तैयारी करते हो तो लगभग मान चलो कि टायर वन टायर टू दोनों को मिला दो तो लगभग आपके 25 से 30 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 25 से 30 नंबर मिनिमम, इतना पूछेगा ही पूछेगा, नहीं पूछता तो 25 से 30 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगर आप सीपीओ की तैयारी करते हो, सीपीओ मतलब दिल्ली पुलिस है ना जी, तो दिल्ली एसआई, तो दिल्ली एसआई की तैयारी करते हो तो यहाँ भी लगभग सेम पैटर्न है, 25 से 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब 25 टू 30 मार्क्स। ये टोटल कितने में बात कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं 250 नंबर में, है ना जी, 250 में बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि 50 नंबर का टायर वन पीटी, अब 200 नंबर का टायर टू मेंस जिसको कहते हो आप, तो सीपीओ में लोग पीटी मेंस कहते हैं, एसएससी में टायर वन टायर टू कहते हैं। तो are you getting my point? तो इस तरह से आपके 25 से 30 नंबर, इवन कि आप एनडीए ले लो, सीडीएस ले लो, जो भी और भी एग्जाम है, जितना एग्जाम बताया उसको छोड़ करके बाकी सारे एग्जाम हो, चाहे एनडीए हो, चाहे सीडीएस हो, है ना जी, सीडीएस हो, या और भी बैंक पीओ हो, बैंक क्लर्क हो, कोई भी एग्जाम हो, सारे एग्जाम में आपके कोई भी क्वेश्चंस 10 क्वेश्चन से कम नहीं पूछता, तो सारे एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस रहते हैं। सो that ये टॉपिक cloze test काफी इंपॉर्टेंट है। अब प्रश्न उठता है कि cloze test बच्चा पढ़ने से भागता क्यों है सर? क्योंकि इसमें उसको इंटरेस्ट नहीं आता।
तो जब किसी को इंटरेस्ट नहीं है, किसी को पढ़ने में मज़ा नहीं आए, तो बच्चा सोचता है बाद में पढ़ लूँगा। जिस काम को करने में मज़ा नहीं आता लोग सोचता बाद में कर लूँगा, और बाद कभी आता नहीं है। मैं आज आपका बैच नया है, जस्ट स्टार्ट हुआ है, और आज मैं cloze test करा रहा हूँ। अब cloze test करा रहा हूँ, मुझे पता है कि चलो आपसे दस में से एक ही बना, एक ही समझ में आया, कुछ तो समझ में आया। अब बिल्कुल नहीं पढ़ोगे तो कुछ भी नहीं आएगा। आज कम से कम नाम तो सुना, करके तो देखेंगे। जब तक हम करके नहीं देखेंगे तब तक आइडिया कैसे कि बनेगा कि नहीं बनेगा। तो इसलिए मैं आपको एक आइडियाज दे रहा हूं, इसके माध्यम से क्या होगा, आप चलोगे। कुछ ना करने से बेहतर है करो। जैसे मान लो हम जिम में गए जिम करने के लिए, अब डेली करेंगे तभी बेनिफिट मिलना है। एक वर्ष तक लगातार करो तो लगातार करो ये कुछ मिलेगा। अगर दो दिन किया, चार दिन किया, कुछ नहीं मिलना। प्रैक्टिस वही चीज करता है। आप cloze test हो, सिर्फ ग्रामर पढ़ रहे हो, अगर आप उसको देख रहे हो, जानकारी आपको मिल गया, तो आप हर दिन कर काम करोगे तो उस चीज में आपकी मास्टरी हो जाएगी। तो उसी तरह से cloze test है, अगर हर दिन हम लोग इसको पलटेंगे, आज आपने पलटना शुरू किया, हम लोगों का बैच चलेगा मान लो तीन महीने तक, तो तीन महीने तक बैच चलेगा, आप उसको टास्क देता रहूंगा, हर समय किताब दे दूंगा, प्रैक्टिस करवा दूंगा, आप अगर देखते रहोगे तो cloze test में भी आपकी स्थिति अच्छी हो जाएगी और उससे बेहतर हो जाएगा। जो बच्चा आज तक छुआ नहीं cloze test, जो बच्चा आज तक पढ़ा नहीं cloze test, और तुमने पढ़ना शुरू कर दिया, तो उससे तो तुम्हारी स्थिति अच्छी होगी ना भाई। देखो स्टेमिना होता है, आपके पढ़ने की कैपेसिटी होती है, आपका पढ़ने का एक आइडियाज होता है। और जो व्यक्ति कभी नहीं पढ़ा वो टाले जा रहा है, वो खाली कॉमन एरर लगा रहा है और इसको देखा तक नहीं, छुआ तक नहीं, तो जाहिर सी बात है उससे स्थिति तुम्हारी अच्छी होगी। फाइन। तो cloze test 25, 10, 25, 30 marks के पूछे जा रहे हैं। It means what, it's a very important for you, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज आपके लिए, तो इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। चाहे आप बैंक पीओ की तैयारी करो, चाहे सीडीएस की तैयारी करो, उसको पढ़ना चाहिए। अब पढ़ने का कोई उम्र नहीं होता कि सर अभी तो बैच स्टार्ट हुआ बाद में पढ़ लेता, बाद में फिर पढ़ लेना, है ना, बाद में फिर से पढ़ लेना। अभी मैं बीच में पढ़ा दे रहा हूं ताकि आपकी स्थिति ठीक हो जाए, फिर बाद में दोबारा फिर पढ़ लेना। हमेशा देखो एक ट्यूसडे मैं इसलिए रखा हूं ताकि आप एक्स्ट्रा क्लास आप कर लें। किसी भी वीक में एक दिन हम लोग एक्स्ट्रा चीज करेंगे तो एक्स्ट्रा डाइट अगर मिलता रहे कुछ कुछ सप्ताह में एक बार भी, तो ये बढ़िया रहता है, राइट। अब प्रश्न उठता है कि cloze test दिखता कैसा है, होता कैसा है सब। देखो cloze test बेसिकली एक पैसेज का रूप है। जैसे आपने कॉम्प्रिहेंशन पढ़ा होगा तो कॉम्प्रिहेंशन के नेक्स्ट स्टेप को हम cloze test कहते हैं। कैसा भाई? जैसे मान लो पैसेज है, अब पैसेज यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ कुछ वर्ड, ये पैसेज भरा हुआ है जो कि आप कॉम्प्रिहेंशन कहते हो। ये मान लो कॉम्प्रिहेंशन है, समझना आराम से, ये सब कॉम्प्रिहेंशन है, राइट। अब इस कॉम्प्रिहेंशन में कुछ स्थान, कुछ वर्ड को गैप कर दिया, कुछ वर्ड को क्या कर दिया, गैप कर दिया। अब पांच गैप छोड़ दिया, एक नंबर डाल दिया, दो नंबर डाल दिया, तीन डाल दिया, है ना जी, चार डाल दिया, पांच डाल दिया। अब ये गैप में उसने नंबरिंग कर दिया।
और पूछ रहा है आपसे कि भाई इस गैप में क्या आएगा, और उसके लिए चार ऑप्शन दे दिया, मतलब पहला दे दिया तो पहला ऐसे कर करके ए बी सी डी चार ऑप्शन आप लोगों को दे दिया गया कि भाई कौन सा ऑप्शन तुम इसमें लगाओगे, मतलब पहले के लिए चार विकल्प ही दे दिया। अब सोचो खाली स्थान एक है, विकल्प कितना है चार। हम लोग क्या करते हैं, सूट करा दिया, ए को सूट कराया, बी को सूट कराया, सी को सूट कराया, डी को सूट कराया। जो सूट कर गया वो आंसर निकल गया, और जो सूट नहीं किया वो आंसर नहीं निकला। यही नहीं करते। कभी कभी तो चारों सूट कर जाता है, फिर पता नहीं चल पाता किसको निकालूं, चारों सूट हो रहे हैं वहां पे, बस समझ पा रहे हो। तो ये मैक्सिमम स्टूडेंट का एक प्रैक्टिस लेवल होता है कि वो चारों ऑप्शन को वहां पे पुट करते हैं, लगाने का प्रयास करते हैं और फिर देखते हैं कि कौन अच्छा लग रहा है, और जो अच्छा लगता है वो किस्मत के भरोसे, ऊपर वाले के भरोसे आंख बंद करके सोचते हैं भगवान ये मार दूं क्या, भगवान कहते हैं मारो बेटा, और मार देते हैं, और फिर आंसर उनका राइट रॉन्ग जो भी होना होता है हो जाता है। तो ऐसे काम नहीं चलेगा, ए बी सी डी इस तरह से पुट करने से काम नहीं चलेगा। आपने जिस पे उंगली रखा वही आंसर होना चाहिए, और उसके लिए कैसे हो और क्या क्या चैप्टर्स आना चाहिए। तो बेसिकली एक ग्रामर का इन्हांस चैप्टर है cloze test. इसके लिए कुछ चैप्टर्स का ज्ञान होना जरूरी है। उस चैप्टर्स का नाम लिख लो कि क्या क्या पढ़ना चाहिए इसमें। लिख लो चैप्टर्स, कौन कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ना चाहिए cloze test बनाने के लिए, ठीक है। तो cloze test बनाने के लिए आपके पास चैप्टर्स का नॉलेज होना चाहिए। क्या क्या चैप्टर्स भाई? सबसे पहले ध्यान दो कि बेसिक में क्या चाहिए, सब्जेक्ट का ज्ञान होना चाहिए, ऑब्जेक्ट का ज्ञान होना चाहिए, ये सब ज्ञान तो है ही आपको। सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, कॉम्प्लीमेंट है ना जी, क्लाउज, टेंस, वॉइस, नरेशन है ना, tense, voice, narration, preposition, conjunction, article, modals, vocabulary, phrase. हाँ? अभी लिखा कहां, कहां दिख रहा है तुमको नाउन, कहां दिख रहा है प्रोनाउन, कहां दिख रहा है एडवर्ब, कहां दिख रहा है एडजेक्टिव? हमने तो वही लिखा है जो जरूरत है। बोरा बचा क्या? अभी तो पूरा बचा हुआ। अब ये सब तो बेसिक एक दिन का क्लास का है जी, ये सब तो एक दिन क्लास का है, इसमें क्या चैप्टर लिख रहे हो? Tense, voice, narration, preposition, conjunction, article, modals, vocab, phrase, इसमें चैप्टर लिखा कहाँ हूं? इन सारे तत्वों का ज्ञान, इन सारे चैप्टर्स, मतलब ये सब चैप्टर्स कॉन्सेप्ट होना चाहिए आपके पास, तब आपका लेवल ठीक होगा।
बात समझ पा रहे हो? तो ये बेसिक है, बाकी तो ग्रामर तो पूरा चाहिए आपके पास, एट मतलब एट ए ग्लांस पूरा ग्रामर का नॉलेज चाहिए, लेकिन ये क्या है भाई, तो एक बेस है, इतना बेसिक ज्ञान आपके पास होना चाहिए। अब कहोगे सर कुछ भी नहीं आता, तब क्या करें? अब समझ लो कहां से क्वेश्चन ज्यादा आता है। अगर प्रेपोजिशन का ज्ञान तुम्हें है तो 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन कहा, 20, 20 क्वेश्चंस में से 3 से 5 क्वेश्चन तुमको सिर्फ प्रेपोजिशन से आता है। अगर टेंस का ज्ञान है तो 3 से 7 क्वेश्चन सिर्फ टेंस से आता है। वॉइस का ज्ञान है 2 से 4 क्वेश्चंस, नरेशन का ज्ञान है 1 से 3 क्वेश्चंस, कंजंक्शन का ज्ञान है 4 से 5 क्वेश्चंस, आर्टिकल का ज्ञान है 1 पूछ सकता है जी नहीं पूछ सकता है, मॉडल्स का ज्ञान है 3 से 4 क्वेश्चंस, वोकेबलरी फ्रेज है 4 से 8 क्वेश्चंस। अब यही क्वेश्चंस का लेवल होता है, मतलब ये चैप्टर से क्वेश्चन आएगा, ये सब तो कॉन्सेप्ट है भाई। बाकी मान लो नाउन है, प्रोनाउन है, ये सब चैप्टर्स का कॉन्सेप्ट होना चाहिए, एडजेक्टिव वगैरह है, ये सब कहीं भी कभी कभी पूछ दिया कभी नहीं पूछा, तो ये सब चैप्टर्स में ना आना चाहिए। यानी मेन चैप्टर्स आपका प्रीपोजिशन है, कंजंक्शन है, आर्टिकल है, मॉडल्स है, वो क्या फ्रेज होता है, ये सब चैप्टर्स आपके लिए खास इंपॉर्टेंट रखता है। तो अगर ये चैप्टर्स आपके पास है, नॉलेज है, तो आप उसमें थोड़ा सा कंफर्ट फील करोगे। इसके साथ साथ प्रैक्टिस भी आपके पास होना चाहिए, प्रैक्टिस भी आप करते रहना है, तब आपका बनेगा। इसमें कुछ टेक्निक्स है, कुछ tricks है, तो मैं tricks भी दूंगा, टेक्निक भी दूंगा, मेथड भी दूंगा, लॉन्ग प्रोसेस भी दूंगा, शॉर्ट भी दूंगा, दोनों रास्ते दूंगा कि भाई लंबे चलोगे तो ऐसे पहुंचोगे, शॉर्ट चलोगे तो ऐसे पहुंचोगे। तो सारे मेथड्स, आज का पूरा क्लास सिर्फ पढ़ाना ही है, बस मेरे हो, आज का पूरा क्लास पढ़ाना है, आज का पूरा क्लास दिखाना है कि भाई cloze test तुम कैसे सोल्व करोगे, इसके टेक्निक्स क्या होंगे, इसके मेथड्स क्या होंगे, आज सारे पार्ट सिर्फ पढ़ाऊंगा आपको, राइट। तो अब यहां तक उतार लिया सबने, लिख लिया इसको, आगे बढ़ते हैं। अब प्रश्न उठता है cloze test में ये चैप्टर्स आपके लिए महत्वपूर्ण है, फाइन। एक cloze test बेसिकली लैंग्वेज का पार्ट है, क्योंकि जिसको अंडरस्टैंडिंग क्लियर होगा तभी बच्चे पढ़ पाएंगे। मार्केट में कोई भी टीचर cloze test ये सब चीज़ का हाथ नहीं लगाता, सीधा प्रैक्टिस दे देता है, पहला का बी, दूसरा का सी, तीसरा का ए, ऐसे करके काम चला लेता है। लेकिन जब तक मेरा कहना ए बी सी डी क्यों करोगे, जब तक आपके पास आइडियाज नहीं होगा तब तक आप बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर सकते। अब प्रश्न उठता है कि भाई इसको बनाया कैसे सर, तो सबसे पहले हेडिंग मारो tricks, फिर दूंगा मेथड, tricks भी दूंगा, मेथड भी दूंगा, तब आप जाके बनेगा। ठीक है बाबू, तो पहले हम लोग सीख लें tricks क्या होगा। Tricks, cloze test करने के tricks क्या होंगे? आज का पूरा क्लास जो भी आप आधे घंटे एक घंटे क्लास करोगे, इस एक घंटे क्लास में पूरा हम लोग tricks मेथड्स पढ़ करके तब हम लोग सोल्व करने का प्रयास करेंगे cloze test को, राइट। तो सबसे पहले देखते हैं tricks क्या कहता है। तो cloze test का जो tricks होता है, पहला tricks, सबसे पहले जरा देखो गौर से कि आप इसको बनाना है। एक नंबर फिट किया, दो नंबर किया, तीन नंबर किया, चार पांच नंबर किया। अब सबसे पहले क्या करना है, फर्स्ट काम विदाउट सॉल्विंग एनी क्वेश्चंस, सबसे पहले क्या करना है कि यहां से लेकर के यहां तक, मतलब एक पैसेज को बिना समझे बिना बूझे पूरा पैसेज को पढ़ डालना है। क्या कहा हमने? पढ़ डालना है। तो पढ़ डालोगे तो पहला पॉइंट लिखो, read the passage carefully, read the passage carefully, यानी पैसेज को केयरफुली पढ़ लीजिए। Read the passage carefully, read the passage carefully, ठीक है बाबू। Read the complete passage carefully, यानी पैसेज को आप पूरी तरह से पढ़ लीजिए। अभी आपको कुछ समझना नहीं है। हमने क्या किया, read the complete passage carefully, सावधानी पूर्वक पूरे पैसेज को पढ़ जाइए। अब कहोगे सर खाली स्थान है कैसे पढ़ लें, तो आप उसको पढ़िए, आपको एक आइडिया लगेगा कि पैसेज साइंस का है, ज्योग्राफी का है, हिस्ट्री का है, पॉलिटिकल साइंस का है। कम से कम इतना तो दिमाग रहेगा ना भाई कि पॉलिटी है कि हिस्ट्री है कि इकोनॉमी है कि करेंट है। तो आप सबसे पहले पढ़ो और ये आइडिया लगाओ कि पैसेज जाना कहाँ चाहता है। इससे फायदा, फायदा नंबर वन। अब देखते हैं, हमने पढ़ लिया। पढ़ने के बाद सबसे पहले क्या लेना है, एक tricks मैंने दे रहा हूं, वो tricks है सबसे पहले आप इंफॉर्मेशन लीजिए। इंफॉर्मेशन लेने के बाद आप एलिमिनेशन कीजिए, बताऊंगा क्या। तीसरा इन्फरेंस कीजिए। इंफॉर्मेशन, एलिमिनेशन, इन्फरेंस। आपको आई ई आई का मेथड पहले भी दिया होगा, जब पढ़ाया होगा कॉम्प्रिहेंशन दिया था। तो I E I, information, elimination, inference, ये होता क्या है, फटाफट लिखते रहो, मिटाऊंगा जल्दी से। इंफॉर्मेशन, एलिमिनेशन, इन्फरेंस। आपको क्या करना है कि इंफॉर्मेशन लेना है। कहां से इंफॉर्मेशन? जब वाइल रीडिंग द पैसेज, जब पैसेज आप पढ़ोगे तो आप इंफॉर्मेशन लिए कि पैसेज क्या कहना चाहता है। फिर आपने क्या किया, मिटाऊं इसको, तो यानी कि आपके पास क्या हो गया जी, इंफॉर्मेशन, एलिमिनेशन और इन्फरेंस। ये है क्या वो समझाता हूं। जैसे सबसे पहला पार्ट हम लोग पढ़ रहे हैं tricks, और पहला tricks में क्या करा कि आपके पास जैसे मान लो ऑप्शन दिया ए बी सी डी, समझना आराम से, ए में कुछ लिखा, बी में लिखा, सी में लिखा, डी में लिखा। सबसे पहले हमने पैसेज पढ़ा तो क्या लिया, इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन के बाद आपने ये देखा कि चार ऑप्शन तुम्हारे पास है। ए पैसेज पढ़ा, पैसेज था तुम्हारा साइंस का, किसका था जी, साइंस का। अब तुम्हारे चार ऑप्शन में एक ऑप्शन साइंस का हो, बाकी तीन ऑप्शन कोई पॉलिटी का हो, कोई ज्योग्राफी का हो, कोई करंट का हो, बोलो वो ऑप्शन बेकार है कि नहीं है। तो सबसे पहले क्या लिया हमने, इंफॉर्मेशन पढ़ा, आपने इंफॉर्मेशन लिया कि भाई ये पूरे पैसे साइंस का है, यानी पहला में चार ऑप्शन जो दिया है, एक ऑप्शन हिस्ट्री का है, पॉलिटी का है, इकोनॉमी का है, जो कि साइंस में फिट नहीं बैठेगा, राइट। अब मान लो चार ऑप्शन है, तुम बाबर यहां लिखा हुआ है, अब बाबर क्यों यहां फिट कर रहे हो भाई, बात समझ पा रहे हो? तो आप देखना कि चार ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन हो चाहे दो ऑप्शन हो, कोई न कोई एक ऑप्शन फालतू होगा जो पैसे जिसको मतलब नहीं होगा। हम लोग वैसे शूट करते हैं उसको, क्योंकि अभी तक आइडिया था नहीं क्या होता है। हम लोग क्या करते हैं कि पैसेज पढ़ा, हर हर ऑप्शन को शूट किया, नहीं, आप पहले ऑप्शन को देखो कि ऑप्शन वाकई इस पैसेज का है कि नहीं। पैसेज पढ़ रहे हो हिस्ट्री का, ऑप्शन दे रहा है पॉलिटी का, हिस्ट्री का दो ऑप्शन है उसमें, दो ऑप्शन पॉलिटी का है चाहे ज्योग्राफी का है, तो उसको जबरदस्ती शूट क्यों कर रहे हो, उसको वहीं पे काटो। मैं जो कह रहा हूं समझ में आ रहा है आपको? ये कहां से मिला, इंफॉर्मेशन से। इंफॉर्मेशन से क्या किया आपने, एलिमिनेशन, यानी चार ऑप्शन में से एक आध ऑप्शन अगर हटे, देखो सबसे पहले क्या करना है, भीड़ कम करना है। पहले भी कहा था हमने कि कॉम्प्रिहेंशन भी कहा था कि सबसे पहला काम करो भीड़ कम करो। जैसे मान लो तुम खड़े हो, चार, चारों साइड से चार व्यक्ति तुमको मारने के लिए तैयार है, अब तुम उस चारों को अगर इकट्ठा पीटोगे, एक उसको, एक उसको, एक उसको, तो तुम थक जाओगे और तुम पीट, तुम अपने आप पीटे जाओगे। लेकिन तुम क्या करो कि सबसे कमजोर व्यक्ति देखो, चारों में कमजोर कौन है जो तुमसे कमजोर है, तो उस चारों में से जो कमजोर है उसको पकड़ के दबोच लो कि ताकि वो दोबारा खड़ा ना हो। उसको कहते हैं एलिमिनेशन। आपने लिया इंफॉर्मेशन दिमाग से कि चारों में कमजोर कौन है, यानी चार ऑप्शन में कमजोर ऑप्शन कौन है। कमजोर कहां से मिलेगा भाई, जो इस पैसेज का नहीं है। हम सबसे पहले उसको कट करेंगे, राइट। हमने क्या लिया, इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन से क्या किया, ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, और फिर अपना सिक्स सेंस लगाया कि वाकई हमने सही किया कि गलत किया, और फिर हमने आगे जो ऑप्शन सही होगा उसका एलिमिनेट करेंगे, ठीक, राइट। अब देखते हैं आगे, इसमें पहला पॉइंट क्या किया हमने, एलिमिनेट। अब देखते हैं दूसरा पॉइंट क्या कहता है। दूसरा पॉइंट कहता है, देखो ये जो हमने बताया तीन पॉइंट, इंफॉर्मेशन, एलिमिनेशन और इन्फरेंस, ये सारे जगह लागू होंगे, ये कॉमन tricks हो गया, राइट। दूसरा कहता है बच्चे कि read former and latter part.
ये फॉर्मर और लेटर पार्ट क्या है भाई? Read former and latter part. जैसे मान लो ये खाली स्थान है, समझना आराम से, ये एक नंबर है, ये खाली स्थान है। अब यहाँ पे खाली स्थान पे हमने कहा कि रीड, पढ़ो, फॉर्मर एंड लेटर पार्ट। जैसे मान लो हमने इसको उठा के यहाँ रख दिया, यहाँ पे एक नंबर लिखा हुआ है, खाली स्थान है, राइट। तो हमने कहा फॉर्मर एंड लेटर, यानी आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, यानी आगे और पीछे दोनों पढ़ो, former and latter part. Read, पढ़ो आगे भी पीछे भी। ऐसा क्यों पढ़े सर? देखना बोर्ड पे। जैसे हमने यहाँ पे कहा कि जैसे मान लो बाबू कि यहाँ पे लिखा हुआ है पीपल, क्या लिखा हुआ है? पीपल। अब पीपल लिखा है, अब तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, A B C D. A में मान लो इज लिखा है, बी में लिखो वाज लिखा है, सी में वर लिखा है, डी में आर लिखा है। अब जा कल्पना करो कि यहाँ पे पीपल है और यहाँ पे खाली स्थान है, एक नंबर, राइट। अब तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, अब तुम बेवकूफ की तरह चारों सूट कर रहे हो, people is, people was, people were, are. ऐसा क्यों सूट कर रहे हो भाई? पहले तुमने लिया इन्फॉर्मेशन कि पीपल है, इन्फॉर्मेशन के बाद तुमने एलिमिनेशन किया कि भाई पीपल प्लूरल है, प्लूरल है तो इज नहीं आएगा, पीपल प्लूरल है तो वाज नहीं आएगा। तुम्हारे पास दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, बचे कितने? दो। अब दो में वर भी होगा आर भी होगा, दोनों ऑप्शन हो सकता है। अब तुम पढ़ोगे सेंटेंस का नेचर कैसा है, प्रेजेंट है कि पास्ट है। अगर नेचर प्रेजेंट का है तो पीपल प्लूरल है तो क्या होना चाहिए, अगर पैसेज का सेंस पास्ट है तो क्या होना चाहिए। तो समझ में आया मेथड? तो हमने क्या किया, read former and latter part. ये आगे पीछे नहीं पढ़ेंगे तो पता कैसे चलेगा कि मामला क्या है। तो read former and latter part, former पहले पढ़ो और आगे पढ़ो, यानी जिस चीज, जिस खाई को तुम्हें भरना है, यहाँ पे गड्ढा है तो गड्ढा है तो ये ऊंचाई को देखो, इस ऊंचाई को देखो, क्या दोनों को लेवल मिलाएँगे तो हो सकता है लेवल एक। तो सबसे पहले क्या है, उस खाई को देखना पड़ेगा कि गड्ढे से आगे क्या है और पीछे क्या है। सुना बात? यहाँ पे खाली स्थान दिया है तो इसके मित्र को देखोगे ना भाई, जब तक पड़ोसी को नहीं देखोगे तो पता कैसे चलेगा कि क्या कैसा है। तो इसके आगे पढ़ो और पीछे पढ़ो, तो आगे पीछे पढ़ लोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या है। करवा के दिखाऊँगा, प्रैक्टिस करवाऊँगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई सर आप सही कर रहे हो। पूरा प्रैक्टिस करवाऊँगा, आज टाइम लगा तो एक, एक सेट आज भी करा दूँगा। तो आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, तो आगे पीछे पढ़ोगे ना तो मान लो दस क्वेश्चन है तो दस में एक आध क्वेश्चन तो वो ऐसे ही बन जाएगा, फ्री में बन जाएगा, ठीक है। तो क्या कहा, read former and latter part, आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, ठीक है बाबू, लिख लिया। तीसरा पॉइंट लिखो, तीसरा point, eliminate the word which is out of context. तीसरा पॉइंट लिखो, eliminate the word, eliminate, E L I M I N A T E, E L I M I N A T E, eliminate the word which is out of context, eliminate the word which is out of context, eliminate the word which is out of context. जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होगा ना उसको आप एलिमिनेट कर दीजिए। Eliminate the word which is out of context, जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है उसे आप एलिमिनेट कर दीजिए। अब आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कैसे होगा भाई? जैसे आपने पैसेज पढ़ा, पैसेज हमने कहा कि हिस्ट्री का है और ऑप्शन साइंस का है, तो क्या करोगे उसको आप एलिमिनेट कर दोगे, राइट। अगला पॉइंट लिखो, eliminate the word which is which don't match with the structure, eliminate the word, eliminate the word which don't match with the structure, eliminate the word which don't match with the structure, eliminate the word which don't match with the structure, eliminate the word which don't match with the structure, eliminate the word which don't match with the structure, eliminate the word which don't match with the structure. ये स्ट्रक्चर क्या होता है भाई? जैसे मान लो कि हमने कहा स्ट्रक्चर के साथ कि मान लो कोई टेंस का है, अब टेंस का यहाँ पे प्रेजेंट टेंस की बात की जा रही हो और तुम्हारे ऑप्शन में वाज वेयर लगा हुआ है, ऑप्शन में डिड लगा हुआ है, हैड लगा हुआ है, तो जाहिर सी बात वो मैच नहीं करेगा। तो जो स्ट्रक्चर के अनुसार मैच नहीं कर रहा, टेंस के अनुसार मैच नहीं कर रहा, उसको क्या करो, एलिमिनेट करो, हटाओ। यानी ग्रामर का कॉन्सेप्ट अपने पास रखो। कहने का सेंस है ग्रामर भी दिमाग में रखते रहो, टेंस का ज्ञान होना चाहिए, वॉइस का ज्ञान होना चाहिए, इसके साथ साथ काम होगा तभी सही बनेगा। अगला पॉइंट लिखो, eliminate the word which don't match, eliminate the word which don't match with the tone, eliminate the word which don't match the tone, eliminate the word which don't match the tone, eliminate the word which don't match the tone. जैसे आप पढ़ रहे हो, पढ़ने में पैसे लग रहा है कि यार पॉजिटिव है और ऑप्शन नेगेटिव लग रहा, पढ़ने में लग रहा है नेगेटिव है, ऑप्शन पॉजिटिव दे रहा, तो आप जो टोन में फिट नहीं हो रहा है, बात समझ पा रहे हो? देखो एक्चुअली हम लोग पढ़ रहे हैं cloze test, और cloze test एक लैंग्वेज का पार्ट होता है, और लैंग्वेज के पार्ट्स का कोई ट्रिक नहीं होता, लैंग्वेज के पार्ट को पढ़ने से आता है। बार बार हमने tricks जबरदस्ती निकाला है ताकि आपको आसानी से चीजें समझ में आ जाएं।
क्योंकि भाई ये पैसेज है ना, पैसेज में ट्रिक्स क्या लगाओगे? ट्रिक्स थोड़े है कि पहला का बी लगा दूसरा सी लगा दो, उसमें ट्रिक्स नहीं होता, उसमें क्या होता है? Ideas, six sense, inner sense. जब आप पढ़ोगे अपने आप आपको दिखेगा ग्रामर का concept, tense, voice, nation concept, तब जाकर दिमाग खुलेगा आपका। बात समझ में आ रहा है? तो क्या लिखा? Eliminate the word which don't match with the tone, यानी आपके टोन में सेट नहीं करा उसको एलिमिनेट कर दो। अगला पॉइंट, टोन सेट कैसे करता है, बोर्ड पे ध्यान दीजिए। अगला जो मेजर कॉन्सेप्ट, ट्रिक्स का अगला कॉन्सेप्ट है, जैसे मान लो बेटा ध्यान देना कि यहां पे लिखा है सब्जेक्ट, ध्यान देना, subject plus is am are was were, subject plus is am are was were लिखा हुआ, राइट। अब is am are was were लिखा है। अब आप, आपको अगर ये पता है कॉन्सेप्ट कि भाई is M R है, वाज वर है, तो इसके बाद ऑप्शन we three आ सकता है। जैसे मान लो इस ऑप्शन में कहा था आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, अब यहाँ पे तुमको इज लिखा मिल गया, मिल गया। अब इज लिखा मिल गया, अब तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, A B C D. A में लिखा है we one, ये हो गया वोकेबलरी हो गया। वी में लिखा we to, सी में लिखा we three, D में लिखा we four. अब आपको पता होना चाहिए भाई कि is M are was were के बाद we three आता है कि नहीं आता? आता है जी। Is M R के बाद we four आता है कि नहीं आता? आता है सर। Is M R के बाद नाउन भी आता है सर। Is M R के बाद एडजेक्टिव भी आ सकता है सर। बस यही आ सकता है, इसके अलावा अगर कुछ आया तो गलत होगा। अगर तुम्हारे पास एक गट्स है, एक कॉन्फिडेंस है कि भाई is am are was were कहीं भी आएगा ना सर, उसके बाद we three आएगा, we four आएगा, नाउन आएगा, एडजेक्टिव आएगा और कुछ नहीं आएगा। अब बताओ तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, किसके होने के चांसेस हैं? तो भीड़ कम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? आपने क्या लिया? इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन लेने के लिए क्या चाहिए? ज्ञान। आपने पैसेज पढ़ा, यहां पे इज लिखा मिल गया। अब चार ऑप्शन तुमको देखा हुआ है। अब एक लड़का के पास ज्ञान नहीं है, अब इज के बाद we one भी सूट कर रहा है, वो भी अच्छा लगेगा। भाई कोई व्यक्ति बोल दिया राम is go, जिसको ज्ञान ही नहीं है कि गो नहीं होता, उसको तो सही लगेगा ना। समझ पा रहे हो? तो तुम लोग भी फर्स्ट डे आए थे टेंस पढ़ने के लिए, वहां भी तुम लोग भी हर, हर जगह is M R लगा रहे थे, गड़बड़ हो रहा था ना। तो अब प्रश्न उठता है कि is am are was were के बाद यही चार हो सकता है, तो we one होगा नहीं, we to होगा नहीं, तो होने के चांसेस किसके हैं? तो भीड़ कम हुआ कि नहीं हुआ? अब प्रश्न उठता है कि सर ऑथेंटिक क्या होगा? तो we three भी हो सकता है, we four भी हो सकता है। ये कब हो सकता है? जब we three तब होगा जब सेंटेंस का नेचर पैसिव होगा। कैसे नेचर होगा? पैसिव नेचर। पढ़ाया था ना, जब तुम्हारा सब्जेक्ट नॉन डूअर होगा, और यहां पे we four तब होगा जब डूअर होगा, एक्टिव नेचर होगा। आपने टेंस के स्टार्टिंग में पढ़ा होगा, सब्जेक्ट तुम्हारा पढ़ाया होगा, पढ़ाया था ना बेसिक क्लास में, बेसिक क्लास में पढ़ाया था ना जी। दूसरी बात ये बताओ कि आप लोग ये वाला किताब लेकर आए हो?
कॉम्प्रिहेंशन का, cloze test का, राइट। हाँ, आपके पास अच्छा किताब हो सकता है, मेरे पास पुराना वाला है, प्रिंट होता है। तो cloze test, कॉम्प्रिहेंशन और पी क्यू आर एस, ये किताब सबके पास होना बेहद जरूरी है। इसके साथ साथ इसमें से इडियम्स फ्रेज आपने पढ़ा हुआ है ना, क्योंकि इडियम्स फ्रेज बहुत सारे आते हैं, इसी का इडियम्स फ्रेज आएगा, इसको ध्यान रखना। तो कुछ कुछ कॉन्सेप्ट आपके पास होना जरूरी है। चलिए, तो हमने क्या कहा, इज एम आर वाज आ सकता है, तो ये सब याद रहेगा तो कॉन्सेप्ट बनेगा। मैं एक दो नमूना दिखा रहा हूं, वैसे तो पूरे ग्रामर का नॉलेज होना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा है तो आपको हेल्प मिलेगा। उतार लिया इसको, जो कहा समझ में आया कैसे होगा? ठीक है, मिटाऊं, पेन चलाते रहो बेटा तेज। अब ये समझो कि अभी cloze test करवाऊंगा, दिखाऊंगा, फिर आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। और कॉन्फिडेंस दो तरह से आता है, एक जब आपका एग्जाम सर पे रहेगा तब आप पढ़ोगे सीरियस। अभी तो मैं आइडिया दे रहा हूं कैसे सोचोगे आप। फाइन, पॉइंट नंबर टू। अब देखो हम पढ़ रहे हैं tricks, फिर पढ़ाऊंगा आपको मेथड, फिर सोल्व कराऊंगा क्वेश्चंस। अब दूसरा पॉइंट कहता है कि सब्जेक्ट प्लस tricks, अभी सिर्फ tricks देख रहे हो, हैज have had. अब हैज have had के बाद we three आ सकता है कि नहीं आ सकता? आराम से आ सकता है। बीन we three भी आ सकता है, नाउन भी आ सकता है, ये सारे पार्ट आ सकता है बाबू। अब, अब सोचो कि तुम्हारे पास यहाँ पे ऑप्शन में आ गया हैज, अब हैज आ गया, तुम्हें फिल इन द ब्लैंक्स करना है, तुम ऐसे ही तुक्का मार रहे हो। अरे हैज के बाद तुम्हें नाउन भी आ सकता है, बीन we three आ सकता है, we three आ सकता है। अब चेक क्या करना होगा कि option A, option B, option C, option D. Option A में मान लो दे दिया है नाउन, ऑप्शन बी में दे दिया है we three, option C में दे दिया है सिर्फ और सिर्फ बीन, ऑप्शन डी में दे दिया है इज। अब जरा ध्यान दो कि हैज have had के बाद we three आ सकता है, बीन we three आ सकता है, नाउन। तो हमने क्या कहा था, former and later, read carefully, आगे पढ़िए पीछे पढ़िए। अब जरा ध्यान दो, अगर इस फिल इन दी ब्लैंक्स के बाद, ध्यान देना बच्चे मैं क्या करना चाहता हूं, एक नंबर डाला यहाँ पे, और यहाँ पे कोई वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, और तुमने पढ़ा कि यार हैज के बाद we three आता है, तुमने आंख बंद करके we three मार दिया, बोलो we three गलत आंसर हुआ कि नहीं होगा? क्यों सर? क्योंकि we three already दिया हुआ है, तो सिर्फ तुम्हें चाहिए क्या, बीन, यानी बीन देखो अकेला यहाँ पे है कि नहीं है, यानी बीन ऑप्शन में है कि नहीं है, तो बोलो बीन ऑप्शन हुआ कि नहीं हुआ?
तो करना क्या है, देखने का नजरिया, मैं तुम्हें देखने का तरीका चेंज कर रहा हूं कि किसी भी ऑप्शन को तुम कैसे देखो। मैं ये नहीं कह रहा कि आंसर डायरेक्ट यहीं से मिल जाएगा, लेकिन इससे तुम्हारा देखने का नजरिया चेंज हो जाएगा। अब तुम, तुम्हें आईज दे रहा हूं जिसको तुम देखो, ऐसे आंख खोल रहा हूं तुम्हारा। अभी तक शूट नहीं करना, अब तुमको देखना है आगे पीछे, फिर देखने के बाद शूट करना कि है क्या मामला। अलर्ट कर दे रहा हूं, अगर यहां पे हैज लगा तो ये मैं सोचो कि we three आएगा, बिन भी आ सकता है। तो ऑप्शन के हिसाब से चेक करो क्या ऑप्शन में दिया है। अब इज पता है कि भाई नहीं होना, हैज के बाद इज कैसे होना, तो इज नहीं होना तो काटो, नाउन का यहाँ पे चॉइस नहीं है, बस में रहो। तो इस तरह से आपका दिमाग खुलेगा। समझ में आया? उतार लिया इसको, सेम चीज काम कर रहे हो सब लोग, समझ में आ रहा है ना सबको? बढ़िया से आगे बढ़ो। ये सब प्रैक्टिस करेंगे अभी जस्ट, तो दिमाग और खुलेगा। तीसरा पॉइंट, अगर मान लो हैज के जगह पे सिर्फ और सिर्फ बीन नजर आ जाता और बीन के बाद खाली स्थान होता, ये बीन के बाद यहां पे एक नंबर रहता, तो बीन के बाद पता अगर हो कि भाई बीन के बाद we three भी आ सकता है, बीन के बाद we four भी आ सकता है, बीन के बाद नाउन भी आ सकता है, अगर इतना ज्ञान होता तो आसानी से बन जाता। अब बीन के बाद we three कब होगा? जब नॉन डूअर हो। We four कब होगा? जब डूअर हो। नाउन कब होगा? जब नॉर्मल सी बात हो। ये सब चीज कहाँ सीखोगे? टेंस और वॉइस में। जब टेंस वॉइस सब क्लास करोगे ना, वहां आप सीखोगे सब चीज। तो बीन के बाद क्या आता है बाबू? We three भी। बीन के बाद क्या आ सकता है? We four भी। डूअर होगा तो नाउन भी आ सकता। बोलो कोई दिक्कत है यहां तक? अभी फिलहाल जैसे ऐसे मान लो जब टेंस और वॉइस दोनों पढ़ लोगे ना, पूरा cloze test और fill in the blanks tense और वॉइस पे बेस्ड होता है। अगर टेंस और वॉइस को चैप्टर बच्चा अच्छा से पढ़ लिया है तो उसको दो चैप्टर स्ट्रांग हो जाता है, cloze test और फिल इन द ब्लैंक्स। और कॉमन तो खैर धज्जियां उड़ा देता है वो, मतलब पूरे इंग्लिश चैप्टर में टेंस और वॉइस रीढ़ की हड्डी है, तो रीढ़ की हड्डी कमजोर तुम्हारा हो गया, फिर सारे चैप्टर से खेलो। लिखा है इसको। अगला पॉइंट, एक वर्ड है यहाँ पे बीइंग, बीइंग, बीइंग जहां भी आएगा we three आएगा और कुछ नहीं आएगा। बीइंग जहां भी आएगा we three आएगा। एक बात और बोल दूं, अगर आप लोग Online Class करना चाहते हो, सॉरी ऑनलाइन चाहते हो कि सर टेस्ट दें, तो ऑनलाइन में मैथ, इंग्लिश, जीएस, इंग्लिश चारों सेक्शन का, मैथ, जीएस, इंग्लिश, रीजनिंग, ये चारों सेक्शन का टेस्ट हमारे वेबसाइट पे, डीएसएल का जो वेबसाइट है ना W W W D S L dot com, उस पे जाओगे तो उसमें आपको तीन सौ पैंसठ रुपया में तीन सौ पैंसठ टेस्ट मिलेगा। तीन सौ पैंसठ रुपया में तीन सौ पैंसठ टेस्ट।
समझा? इंग्लिश का भी, मैथ का भी, रीजनिंग का भी, जीएस का भी, चारों सेक्शन का एक रुपया में एक टेस्ट, एक साल तक देते रहो, समझा? तो ये सिर्फ हम लॉन्च किए, इसे पैसा नहीं कमाना है, इसे बस जो वेबसाइट का बस एक हो कि चलो कुछ चल जाए, जिससे लड़का लोग सीख जाए, ये पर्पस से काम किए, ताकि बच्चे कम से कम टिप टॉप करना सीख जाए ऑनलाइन पे, क्योंकि सारा एग्जाम तो ऑनलाइन हो रहा है, है ना। तो हमने कंपनी से डील करके अपने वेबसाइट को उसको करवा दिया है, ताकि आप 365 टेस्ट आराम से दे सकें। और एक रुपया कोई टेस्ट, कोई टेंशन तो है नहीं उसमें कि भाई 365 रुपया में कोई बड़ा अमाउंट तुमसे ले रहा हूँ, 365 में उसमें टिप टॉप तो करोगे। अगर एक भी टेस्ट बना लिया बढ़िया से तो पैसा वसूल, कभी सैटरडे संडे भी चेक कर लिया तो पैसा वसूल, कम से कम खेलने के लिए तुमको तो मिल जाएगा हथियार, कम से कम मोबाइल पे खेल तो सकते हो, मोबाइल पे, लैपटॉप पे, कंप्यूटर, जो भी तुम्हारे पास इक्विपमेंट है, सुविधा है, चाहे मोबाइल पे टेस्ट दो चाहे कंप्यूटर पे टेस्ट दो, तो आपके लिए मैं करवाया हूं काम, ताकि आप उसको दे सकते हैं। और ये ऑल इंडिया के लिए, सब बच्चों के लिए, बात समझ गए आपको? तो इस तरह से काम कर सकते हो। क्लियर? बाबी सही। तो बीइंग के साथ क्या था बच्चे? वर्ब का थर्ड फॉर्म, आजीवन, और कुछ नहीं आता इसके बाद। अगला पॉइंट, अब देखो कहीं भी अगर टू लगा हो ना, टू कहीं भी लगा हो तो टू कहीं भी लगा हो तो क्या आता है बच्चे? We one. To कहीं लगा हो, अगर बी लग गया हो तो V three, two plus B plus V three. तो ये सब कॉन्सेप्ट दिमाग में रहेगा कि भाई कहीं भी टू लगा मिल जाए, कहीं फिल इन ब्लैंक्स में टू मिल जाए तो आगे देखो we one है कि नहीं, कि we one मिल जाए तो आगे टू है कि नहीं। तो इस तरह से आप चेक करो कि टू के बाद V one, to B plus V three, ये सब सेक्शन है या नहीं है। इससे आपको हेल्प मिलेगा क्वेश्चन को बनाने में, सॉल्व करने में। ये सब सारे पार्ट्स क्या थे? ट्रिक्स। क्या था ये सब? ट्रिक्स। यानी ये सब चीज याद होना चाहिए, टिप ऑफ द टंग होना चाहिए। भाई ट्रिक्स भी भूलोगे तो कैसे काम चलेगा? क्लियर हुआ? चलिए बस वापस आते हैं जल्दी से, क्योंकि आज मैं प्रैक्टिस भी करवाऊंगा एक सेट, ठीक है। अब देखते हैं भाई इसके मेथड्स क्या होंगे। मेथड है ना, cloze test बनाए, बनाने के मेथड क्या होंगे। कुछ आपको मेथड भी लिखा दूंगा, कुछ वर्ड्स भी लिखवा दूंगा जिससे काम चलेगा। मेथड, मेथड ये है बेटा, पहला चीज जो बताया था कॉम्प्रिहेंशन में, और वो है कि आपको रीडिंग हैबिट होना चाहिए। यानी कोई भी चीज पढ़ते हो ना तो रीडिंग पढ़ने की एक टेंडेंसी होना चाहिए। अगर आपके पास रीडिंग हैबिट नहीं होगा ना तो आप बेहतर काम नहीं कर पाओगे। किसी पढ़ने की रीडिंग हैबिट यानी आदत हो पढ़ने की। अब मान लो इसमें पैसेज दिया है बड़ा बड़ा, अब बड़ा बड़ा पैसेज दिया है, तुम चार बार चार लाइन पढ़े हो और दस बार यॉर्निंग किए हो। एक लाइन पढ़ा, long long ago there lived a king who had favourite जेस्टर द जेस्टर बिजनेस. अब दिमाग हो गया खराब, दो लाइन में आंखें भर आ गई। अब दो लाइन में सर भर कि यार क्या पढ़ रहा हूं, तो समझ में आएगा कभी नहीं। सबसे पहले खेलो, गेम के साथ खेलो, प्लान करो क्या पढ़ रहे हैं, ये उसमें एक जोश लाओ, उसमें एक मजा लाओ। आप जब पढ़ो तो एक आदत हो, अच्छा आज हम कुछ बड़ा काम करने जा रहे हैं, ऐसे आराम से ऑप्शन देखो, स्मार्ट तरीके से काम करो, तब आपके अंदर जो है एक जोश आएगा कि आप कुछ बड़ा काम करने जा रहे हो। ये नहीं कि किताब उठाया तो भारी मन, पेज खोला तो और भारी मन, एक लाइन पढ़ा तो समझो कि पूरा लगता है कोई सर पे वजन रख दिया है कि अब पढ़ना पड़ेगा। नहीं, इंटरेस्ट भाई करना पड़ेगा तो करना पड़ेगा, you have to do. Have to कहां पढ़ाया था? कंपल्सन में। तो कंपल्सन है, मजबूरी है, यू हैव टू डू। तो जब करना पड़ेगा, मजबूरी है, तो क्यों ना उस काम में मजा ले ले, क्यों ना मजा ले ले। भाई मान लो सरकार जेल में जज साहब ने सुना दिया कि तीन महीने का सजा, अब तीन महीने से पहले तो कोई निकाल नहीं सकता माई का लाल। अब जज का फैसला कौन डाल देगा जी? अब तीन महीना हमको जेल में रहना पड़ेगा। अब तीन महीना रहना है तो जेल में डेली कुढ़ने से क्या फायदा है? मजा ले लो ना, वहीं वहीं आनंद ले लो, है ना। आपने किरण बेदी का नाम सुना होगा, जब दिल्ली में थी तो उनको ट्रांसफर कर दिया गया तिहाड़ जेल में। पेंडिंग पोस्ट कहते हैं, किसी भी आईपीएस का जो है पेंडिंग पोस्ट होता है जेल। वहां चूंकि बाहरी बाहरी इनकम कुछ होता नहीं जेल वेल में, अब मान लो बना दिया जेलर, अब जेलर को तिहाड़ जेल में क्या टेंशन है, अब उसको सेंडिंग पोस्ट कहते हैं। अब पेंडिंग पोस्ट सेंडिंग पोस्ट में डाल दिया, तो वहीं पे किरण बेदी ने क्या कर दिया, मजा ले लिया। अब इतना काम करवा दिया जेल में, कैदियों को सुधारने का बीड़ा उठा दिया कि उसी में उनको पुरस्कार मिलना शुरू हो गया किरण बेदी को। आपने सुना होगा ना जी। अब सोचो वहीं पे काम शुरू कर दी, वहीं पे उनको पढ़ाने का काम, वहीं पे उनके वर्क का काम, वहीं पे उनको सिलाई बुनाई का काम, वहीं पे और भी काम करना शुरू कर दी। तो आपको जब करना मजबूरी हो गया हो, जब आपके हाथ में कोई काम ना हो, तो उस काम में इंटरेस्ट लेना शुरू कर दें, मजा लेना शुरू कर दें। अब मुझे पता है कि भाई मेरा पेट चलेगा पढ़ाने से, मन नहीं करता पढ़ाने का भाई। अब मन नहीं करता पढ़ाने का, तुम्हारा पेशा ही है, तुमने चुन लिया गलत काम, अब चुन लिया है, तुम पीछे नहीं हट सकते, तो इसमें इंटरेस्ट लो ना, यही इसी को ऐसा बना दो कि उस काम में मजा आना शुरू हो जाए। बस में भाई जीवन लिमिट है, उम्र लिमिट है, समय लिमिट है। अब तुम्हारा काम, तुमने पढ़ने का काम चुन लिया गलत, अब मन नहीं लगता पढ़ने में सर, लेकिन चुन तो लिया, मन लगे चाहे ना लगे, चुन तो लिया गलत काम तूने। अब चुन लिया तो इस पढ़ाई को स्वर्ग बना दो, पढ़ाई में मजा ले लो। अब इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? नौकरी। जबरदस्ती तुमको नौकरी दे दिया जाएगा, बस समझ रहे हो, मन हो चाहे ना हो, क्योंकि तुमने Admission ले लिया डीएसएल में, अब तुमको नौकरी थोपा जाएगा तुम पर कि तुमको करना है नौकरी, समझ रहे हो। चलो आगे बढ़ो। तो हमने क्या कहा? रीडिंग हैबिट, पढ़ने की आदत, यानी आपकी टेंडेंसी पढ़ने की होनी चाहिए, आपकी आदत पढ़ने की होनी चाहिए। तो जब आपकी रीडिंग हैबिट हो जाएगी फास्ट, कैसा रीडिंग हैबिट? फास्ट रीडिंग, तेज पढ़ो। फास्ट मतलब तेज भी और स्पीड में भी। तो जब आप फास्ट पढ़ोगे तो आपका अंडरस्टैंडिंग फास्ट होगा। अब प्रश्न उठता है क्या पढ़ें सर? तो किताब का नाम पहले बताया हुआ है, सेम रिपीट कर दूंगा, योजना, कुरुक्षेत्रा, एनसीईआरटी, टेल मी वाई। क्यों सर? इसलिए बेटा कि जब तुम cloze test पढ़ोगे तो cloze test हिस्ट्री का होगा, पॉलिटी का होगा, साइंस का होगा, करेंट का होगा, कोई पहाड़ का तो होगा नहीं। अरे कोई ना कोई तो टॉपिक्स का ही तो होगा। कुछ नहीं हुआ तो कहानी होगा, कुछ नहीं हुआ तो करंट होगा, अरे कुछ ना कुछ तो इंग्लिश लिखा होगा। तो वो चीज मिलेगा कहां से? जब तुम पढ़ोगे एनसीईआरटी, जब तुम पढ़ोगे योजना, जब तुम पढ़ोगे कुरुक्षेत्रा, जब तुम पढ़ोगे नोवेल, जब तुम कुछ पेपर, कुछ ना कुछ तो पढ़ोगे अंग्रेजी में, तुम पढ़ोगे क्या? तो, तो इसको रीडिंग हैबिट करो। कितना देर सर? कम से कम 15 से 20 मिनट डेली बोल करके पढ़ो अंग्रेजी। क्लियर? उससे अंडरस्टैंडिंग क्या होगा? क्लियर होगा। एक चीज पढ़ोगे तुम्हें तीन जगह फायदा मिलेगा, cloze test, कॉम्प्रिहेंशन और PQRS। Cloze test, comprehension, PQRS। कितने नंबर का सर फायदा सर? 90 मार्क्स का तुमको फायदा मिलेगा। 30 30 30, 250 में 90 नंबर मायने रखता है बाबू, और 90 नंबर कोई ना पढ़ता है ना कोई पढ़ाता है, और इसीलिए सिलेक्शन का रेशियो गिर रहा है ए बजाय। बस मैं आ तो 90 नंबर का फायदा तुमको मिलेगा। तो रीडिंग हैबिट कैसा करो? फास्ट रीडिंग हैबिट। इसके बाद अगला चरण क्या है वो ध्यान दो। हेडिंग बना लो, some important points, some important points, कुछ महत्वपूर्ण fact, some important point, some important points. Heading लिख लो, कंजंक्शन। कंजंक्शन। अब कंजंक्शन में क्या है भाई? तो लिख लो, दो तीन पॉइंट लिखवा रहा हूं, लिखो। पहला पॉइंट लिखो, opposite sense conjunction, opposite sense conjunction, opposite sense conjunction.
अपोजिट सेंस कंजंक्शन। ये वाला किताब है ना सबके पास ही, अपोजिट सेंस कंजंक्शन। देखो इस किताब में जितना लिखा हुआ है ना वो तो आपके पास होना ही चाहिए, बस में रहो। तो मुझे लग रहा है किस किताब में है, मैं बहुत बस बोल दे रहा हूँ, आप यहाँ से मिला लो कि है कि नहीं। लिखने के, लिख करके टाइम वेस्ट करने का क्या फायदा है, उ-, उसे बढ़िया मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा कुछ। देखो तो लिखा है दो ऑल दो, पेज नंबर पहला, फर्स्ट पेज में तो है cloze test दिखा, तो पहला पेज के बाद पलटो पेज नंबर चार, चार नहीं पांच पलटो, छह पलटो, अंतिम पेज पे देखो ना, पांच छह नंबर पेज है दिखा, इसमें लिखा होगा अपोजिट सेंस कंजंक्शन, देखा बाबू। अब लिखा है दो ऑल दो, दो कॉमा ऑल दो, तो दो ऑल दो लिखा है, समझ में आया आपको? हाँ जी, तो हमने कहा अपोजिट सेंस कंजंक्शन क्या लिखा है यहाँ पे, दो ऑल दो लिखा है, तो दो ऑल दो क्या शो करता है, इसकी हिंदी क्या हो, इसके बावजूद। जैसे मान लो सिनेमा रहे कि भाई राम बीमार है, ध्यान देना गौर से, एक सेंटेंस यहाँ पे लिखा रहे कि राम इज इल, समझना राम से क्या होता है अपोजिट, राम इज इल। अब यहाँ पे राम इज इल है, अब यहाँ पे कुछ नहीं रहे, खाली स्थान रहे और लिखा रहे कि he went to cinema, Ram is ill, खाली स्थान, ही वेंट टू सिनेमा। अब बोलो कि कोई तालमेल है दोनों में? भाई बीमार है तो होना चाहिए रेस्ट करे, बीमार है तो क्या चाहिए जी? घर पे रेस्ट करो। लेकिन कह रहा है कि बीमार है, कहाँ गया वो? सिनेमा देखने। अब यहाँ पे वैसा कंजंक्शन दो जो इस विपरीत मीनिंग को भी जोड़ दे, विपरीत मीनिंग को भी जोड़ दे, इसे कहते हैं अपोजिट सेंस कंजंक्शन। तो यहाँ पे क्या लगाएं? तो यहाँ पे लगाएंगे ऑल दो, यहाँ लगाएंगे दो, यहाँ पे लगाएंगे हाउएवर, यहाँ लगाएंगे नेवरदलेस, यहाँ लगाएंगे इन स्पाइट ऑफ, यहाँ लगाएंगे डिस्पाइट। बस में रहो। तो क्या लिखा? Ram is ill although he went to cinema. Ram बीमार है फिर भी, इसके बावजूद भी सिनेमा गया। बीमार है इसके बावजूद सिनेमा गया। अब बोलो जुड़ा कि नहीं जुड़ा? बीमार है इसके बावजूद सिनेमा गया, तो इसके बावजूद वर्ड क्या जोड़ता है? विपरीत अर्थ को। समझ में आया बात को? तो क्या लिखा? अपोजिट सेंस कंजंक्शन। तो यहां पे क्या लिखा भाई? Though, although, in spite of, despite, notwithstanding, but, however, nevertheless, yet, still. तो इन सारे शब्दों का प्रयोग करना है according to the nature of the sentence. Clear? अब एक कोई एग्जाम्पल भी दिया हुआ यहाँ पे, आप आराम से काम करना। अगला पॉइंट देखते हैं और से। अब देख, देखते हैं अक्सर कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये शब्द अक्सर cloze test में पूछे जाते हैं, लिखा है ना बाबू? और उसके पहले देखो कंजंक्शन में क्या लिखा हुआ है, रीजन शोज कंजंक्शन लिखा हुआ है, रीजन शो लिखा, रीजन शोज कर दो, रीजन शोज कंजंक्शन यानी रीजन दिखाने वाले कंजंक्शन। क्या लिखा? Because, since, as, for. Hindi क्या लिखा? क्योंकि। वहीं पे अगला पॉइंट दिया because of, due to, owing to, on account of, के कारण दिया है। फिर लिखा है prepositional conjunction, result show conjunction, ये सब आपको ध्यान होना चाहिए। ठीक है बाबू। अब नीचे लिखा है ये शब्द अक्सर cloze test में पूछे जाते हैं। क्या क्या शब्द हैं देखो, ऑल है, सम है, दिस है, दैट है, these, those, each, every, either, है कि नहीं? तो ये सारे शब्द cloze test में पूछे जाते हैं। तो इन सारे शब्दों का ज्ञान आपको होना चाहिए कि भाई ऑल का मतलब क्या होता है। एक कोई व्यक्ति बोल दिया ऑल इज वेल, कहीं पे लिखा रहा है ऑल आर वेल, क्या गलत है? एक से या दोनों सही है या दोनों गलत है? नहीं बोलता थ्री ऑल इज वेल, किसने बोल दिया ऑल आर वेल? तो ऑल का ज्ञान होना चाहिए। Some is good, some are good, तो ऑल इज वेल भी सही होता है, ऑल आर वेल भी सही होता है। हिंदी क्या होता है सर? तो ऑल इज वेल वस्तु के लिए, मतलब सब कुछ, वहां पे हिंदी क्या होगा? सब कुछ। और ऑल आर वेल सब लोग, तो ये लोग आए कहां से? आर लगाने से। तो ये कहां पर हो गए? एडजेक्टिव में। बस में आया बात को। तो इसलिए पूरा होना चाहिए। हमने बोला little, a little, the little, few, a few, the few, hardly, scarcely, no sooner, ये सब शब्दों का प्रयोग आपको ज्ञान होना चाहिए। तो एक नोट लिख लो कि नोट लिख लो कि कंजंक्शन का टॉपिक डीएसएल क्लास नोट से पढ़ना चाहिए।
कंजंक्शन का टॉपिक डीएसएल क्लास नोट से पढ़ा जाना चाहिए। क्यों भाई? क्योंकि डीएसएल क्लास नोट से पढ़ोगे तो वहां पे आपको पूरा कंजंक्शन डिटेल मिल जाएगा। क्लियर बाबू? अब देखते हैं, प्रैक्टिस कुछ कर लो। ये मेथड्स था जिसके थ्रू काम करना है, ये तो आपको करना पड़ेगा। अब कुछ मेथड्स है, कुछ प्रैक्टिस देखते हैं कि वाकई जो पढ़ाया वो लागू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। दो तीन प्रैक्टिस करते हैं, आराम समझ में आ जाएगा। जल्दी जल्दी फटाफट। सबके पास किताब है जी? किताब लेकर आए हो सब लोग? निकालो। अब जो बच्चा किताब नहीं लाया मुझे बताओ क्यों नहीं किताब लेकर आया? कल कहा था ना, अरे बेटा बताओ, पिछले क्लास में कहा था ना कि बेटा किताब लेकर के आना, सप्ताह में एक दिन चलेगा एक्स्ट्रा क्लास। बाबू नहीं पढ़ोगे तो कैसे काम चलेगा? तुम्हारा किताब कहाँ है बालिका? कल नहीं आई थी? तो ऐसे कैसे काम करती हो बच्ची? तुम्हारा किताब कहाँ हीरो? एक बेंच पर एक किताब, दो किताब, उधर में एक किताब है। वाह, सब सब मतलब हर बेंच पर दो लड़का लड़का साफ है ही किताब के मामले में। किसी बेंच पर चारों किताब नहीं होगा, चारों के पास है। हाँ रेयर है लड़कियों में, चारों के पास है, तुम्हारे पास नहीं। अरे सब आजकल समझदार हो गया बच्चा, सोचा किताब लेने की जरूरत क्या है, भारी वजन। चलो अब देखते हैं, प्रैक्टिस फटाफट करते हैं। हमने देखो पहला पैसेज दिया, एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, डेजर्ट is a. अब हमने कहा था बिना कुछ सोचे समझे पहले पढ़ लो, पढ़ो। A desert is a of place which has almost water and only life, हाँ, little life on it, plants, animals and human beings need water live, right. अब यहाँ पे दे दिया। अब इसमें क्या करना है कि आपको ऑप्शन तलाशना है। हमने कहा पहला, अब देखो सबसे पहले आगे लिखा पांच नंबर में live, L I V, live लिखा बाबू, लिव बोलो भी वन है कि नहीं है? हमने कहा था, था कि टू प्लस वन होता है। अब देखो तो पांच ऑप्शन में चार ऑप्शन है कि है, दिखा आपको फॉर इन टू ऑन दिखा जी। अब देखो नाइन्टी परसेंट बच्चा इसमें फॉर लगा देगा, नए की ना आए तो अपने मित्रों से जाकर पूछो कि बताओ इसमें ऑप्शन क्या लेगा, बोलेगा फॉर लिव, गलत ही बताएगा। टू लिव बहुत रेयर बताएगा, तो बोलो इसका आंसर बी हुआ कि नहीं हुआ? बिना पढ़े आंसर निकला नहीं निकला, निकला निकला ना। अब पढ़ते हैं फिर से, तो अ डेजर्ट is a, अब हमने कहा था आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, अब लिखा ऑफ अ प्लेस। अब देखो चार ऑप्शन, चार option variety, kind, place, land, कुछ नहीं समझ में आता फिर भी पढ़ो। अब देखो प्लेस ऑफ प्लेस कभी होगा, तो ये B option out of context हुआ कि नहीं हुआ? अब बच गया तीन ऑप्शन तुम्हारे पास, अब बच गया वेराइटी। अब बताओ वेराइटी क्यों नहीं होगा? वेराइटी का मतलब क्या होता है? जैसे तुम जाते हो कपड़े दुकान में, एक कपड़ा दिखाया, वो तो और वेराइटी दिखाओ, तो वेराइटी का मतलब उसी के जैसा और दिखाइए। तो बोलो जो रेगिस्तान है, डेजर्ट क्या होता है? रेगिस्तान। तो रेगिस्तान का वेराइटी है, है? मतलब एक वेराइटी दस वेराइटी, तो कटाना ऑप्शन। दूसरा होता है लैंड, लैंड होता है जमीन, तो डेजर्ट को लैंड तो है नहीं, हटाना, बचा क्या? काइंड। तो एक प्रकार का डेजर्ट, समझा बस समझा? तो desert is a kind of place, एक प्रकार का प्लेस है, एक प्रकार का प्लेस है, विच जो कि हैज ऑलमोस्ट, अब ऑलमोस्ट 90% वर्ड है। किसने पूछा तुम्हें कि शराब पीते हो? ऑलमोस्ट नहीं, मतलब 90% नहीं पीता, फ्री पिला दो देख लूंगा। तो ऑलमोस्ट का मतलब क्या हो? 90%। तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 90% मतलब नेगेटिव वर्ड हो गया। तो इसका मतलब यहां पे हो गया कि लिटिल वर्ड नहीं आएगा। लॉट ऑफ, चूंकि आगे वाटर है, ध्यान दो, आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, आ-, आगे है वाटर, अब वाटर अनकाउंटेबल नाउन हुआ कि नहीं हुआ? अब बोलो यहां पे लिखा लॉट ऑफ, लॉट ऑफ कोई वर्ड नहीं होता, ए लॉट ऑफ होता है चाहे लॉट्स ऑफ होता है, लॉट ऑफ कोई वर्ड होता ही नहीं, या तो ए लॉट ऑफ या तो लॉट्स ऑफ, या तो ए लॉट ऑफ या तो, तो बोलो यहां पे लॉट ऑफ होगा ऑप्शन नहीं होगा। अब बचा मेनी, मेनी के बाद नाउन होता है काउंटेबल, कभी मेनी वाटर सुना है क्या? मेनी बॉयज होगा, मेनी वाटर कभी होता है क्या? मेनी मिल्क होता है क्या? तो क्या पढ़ा था, आगे पढ़ो, यही ना कहा था जी, यानी read former and latter part, कहा हुआ काम आ रहा है, former and latter part, read passage carefully. अब इंफॉर्मेशन लो, एलिमिनेशन करो, इन्फरेंस लगाओ, यही काम तो करना है। आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, तो आगे पढ़ा तो वाटर, अब वाटर में मेनी आ नहीं सकता, ऑप्शन हो गया आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, उड़ा दिया। अब तुम करोगे सूट, तो सूट क्या करना है भाई? तो यहां तुम्हारा मेनी कटा, लॉट ऑफ कटा, बच गया लिटिल। अब लिटिल और ऑलमोस्ट दोनों सेम है, तो दोनों सेम होगा नहीं, तो बच गया नो वाटर। नो का मतलब हो गया हंड्रेड परसेंट, यानी सौ प्रतिशत पानी नहीं है, नो वाटर मतलब पानी नहीं है। एंड ओनली मात्र, मात्र क्या है भाई? लिटिल लाइफ। तो अब देखो लिटिल मतलब नगण्य हो गया, तो वेरी लिटिल लाइफ मतलब बहुत कम, वेरी मतलब क्या हुआ? बहुत कम, वेरी लिटिल लाइफ। जल्दी बोलो कौन है?
नहीं, गलत नंबर है। तो क्या कहा? वेरी लिटिल लाइफ। कैसा लाइफ है जी? बहुत कम जीवन, वेरी लिटिल लाइफ, बहुत कम जीवन। समझा बाबू? ऑन it. अब चार नंबर कह रहा है क्यों भाई जीवन कम क्यों है? बिकॉज, क्योंकि देंगे रीजन भाई, क्योंकि plants animals human being need water, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए? पानी चाहिए। तो बोलो बिकॉज दोगे ना, रीजन दिखाने के लिए कौन आता है? बिकॉज। अब यहां वेन तो आएगा नहीं रीजन के लिए, वाई तो आएगा नहीं, तो वेन वाई तो हट गया ऐसे ही, बच गया बिकॉज और दो, दो आता विपरीत अर्थ के लिए, तो बच गया बिकॉज। बिकॉज को मारो ऑप्शन, आगे में टू लगा हुआ है। बोलो बाबू समझ में आया कुछ कुछ? अगला पैसेज देखो, एक बार पूरा पैसेज पढ़ो जल्दी से, मैं पढ़ा करके पानी पानी कर दूंगा। पूरा पैसेज पढ़ो, मैं भी पढ़ रहा हूं, फटाफट पढ़ो जल्दी से। जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं, Online Class ले रहे हैं, बारीकी से हर चीज पढ़ो और बाकी से किताब लेके काम करो, तब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। पढ़ लिया? अब देखो, अब मैं पढ़ता हूं। Many of us believe that science is something modern. Many of us believe, मैं हिंदी कहीं नहीं निकाल रहा कॉम्प्रिहेंशन की तरह, मैं यहाँ पे कंप्लीट कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ। Many of us believe that science is something modern. अब आगे पढ़ो, पीछे पढ़ो, द ट्रूथ इज दैट, सच्चाई कुछ और है। अब यहाँ ध्यान दो, तुम्हारे पास ऑप्शन है अनलेस, ऑप्शन है दो, अनलेस ऑप्शन है इफ, तीन ऑप्शन है बाबू। अब ध्यान दो, अनलेस शो करता है कंडीशन को। अब टेंस में पढ़ोगे कि Until, unless, if, as if, बस मेरे हो, ये सब क्या शो करता है? कंडीशन। कंडीशन का मतलब होता है जब तक तुम नहीं पढ़ोगे पास नहीं करोगे, इसे शर्त कहते हैं। Unless you read you will not pass. तो अनलेस यू, अब यहाँ पे सेंटेंस में कोई कंडीशन तो है नहीं जी, इसलिए अनलेस आएगा नहीं। इफ भी शो करता है कंडीशन को, यदि तुम जाओगे तो वो तुम्हें मिलेगा, कंडीशन तो है नहीं। बचा क्या? दो। दो शो करता है कॉन्ट्रास्ट मीनिंग को, अपोजिट मीनिंग को, तो अपोजिट दिखाई रहा है। द ट्रूथ इज दैट, सच्चाई ये है। जैसे कोई व्यक्ति कुछ कह रहा है, तुम क्या बोलो? नहीं, ट्रूथ इज दैट, सच्चाई ये है, मतलब तुम क्या हो गए, उससे विपरीत हो गए ना। दिमाग लगाओ तो बोलो आंसर दो होगा कि नहीं होगा? बोलो, समझ में आया? अभी ना पढ़ाया था जी, कॉन्ट्रास्ट के लिए क्या आता है? ऑल दो और दो। तो ये सब एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है बाबू, सब पूछा है। तीस नंबर फ्री का मिलेगा तुमको। अगर देखो पढ़ रहे हैं द ट्रूथ इज दैट, अब आगे देखो, आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, आगे देखो लिखा ना हैज बीन, बोलो बाबू, अब हैज बीन लिखा तब चार ऑप्शन तेरे पास है। कितने बच्चा ऑप्शन ए लगाएगा? ए कोई नहीं लगाएगा। कितने बच्चा बी लगाएगा? बी फॉर बॉय। कितना बच्चा सी लगाएगा? और कुछ लगाएगा ही नहीं। एक बात बता बेटा, आगे में लिखा है हैज बीन, अब हैज बीन लिखा है तो मुझे बता कि पीपल के साथ हैज आएगा क्या? पीपल के साथ हैज आएगा जी, तो ए तुम्हारा कटा। सी ऑप्शन में एम ई एन है, मेन, मेन के साथ हैज आएगा क्या? लड़की आएगा तो मेन नहीं ना आएगा, बचा क्या? एम ए एन। क्या बचा जी? एम ए एन नहीं बचा। तो कुछ दिमाग वाला चीज है इसमें, हिंदी निकालने की चीज है, कहानी है ये, ये टोटल ग्रामर है, टोटल दिमाग है, टोटल कौन जो दिया पढ़ाया हूं ना वहीं से सब बनेगा, जितना पढ़ाया हूं ना वहीं से बनेगा। आगे पढ़ो, ये दो को आगे देखो, हैज बीन तो बचा मैन हुआ ऑप्शन जी। अब using signs for a very long time phrase होता है, तो वेरी लॉन्ग टाइम, अब बोलो वेरी लॉन्ग टाइम में कभी सुना है कि द वेरी लॉन्ग टाइम, कभी सुना है दैट वेरी लॉन्ग टाइम? हमेशा फ्रेज होगा a very long time, a very long time. तो बोलो ए आएगा कि नहीं आएगा? तो आर्टिकल ए हुआ कि नहीं हुआ? कहा था ना कि आर्टिकल चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तो क्या तुम्हारे लिए आज बना दिया है क्वेश्चन? अरे प्रीवियस ईयर का पेपर है, जब ये बन रहा है तो कौन बन जाएगा।
समझ रहे हो? यह लॉलीपॉप काम नहीं है। हाउएवर इट हैज, आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, इट हैज। अब हैज के बाद अभी पढ़ाया था ना, क्या क्या चाहिए तुमको? We three चाहिए, बीन चाहिए, नाउन चाहिए। अब ऑप्शन देखो चार नंबर, हैज के बाद हैव आएगा क्या? बोलो। हैज हो गया वी फाइव, हैव हो गया we one, तो हैव तो कभी नहीं आएगा। अब बोलो हैज के बाद फिर से हैज आएगा क्या? बचा क्या? अब हैज के बाद हैड आएगा क्या? यस सर। क्यों सर? क्योंकि हैड we three है। चार्ट में देखो तो टेंस पढ़ने का बेनिफिट आज मिल रहा है। Have V one, had V two, had V three, having V four, has V five. बोलो बालक, कॉन्फिडेंस आ रहा है तो बोलो हैज के बाद ऑप्शन हैड हुआ कि नहीं? अगर इसी को तुम अकेले में बनाते ना तो तुम ऑप्शन हैव मार के लाते मेरे पास, क्योंकि तुम सोचता नहीं, क्योंकि अभी तक तुमको आगे पीछे करने की आदत नहीं है, अभी बस सुट करने की आदत है, कहीं भी सुट कर दिया, आगे देखो पीछे देखो, तब मामला समझ में आएगा कि इसमें आएगा क्या। अगला देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव कहता है, चार हो गया ना जी, greater human lives in the last twenty five, अब twenty five to thirty years, two होना चाहिए। अब देखो तो ऑप्शन में टू है, तो टू का सब्सटीट्यूट कौन है? और। एंड का मतलब प्लस होता है, टू का मतलब या, या से, तो और का मतलब या, तो पच्चीस या तीस साल, अगर एंड करेंगे तो इकट्ठे पचपन साल हो जाएगा, ऐड हो जाएगा जी। सुना बात? तो क्या हो जाएगा ऑप्शन पांच का भी। और आगे देखो in the hundred of years, अब आगे देखो दिया इन्वेंशन ऑफ प्लाउ, हल का आविष्कार। अब कोई चीज आविष्कार जो होता है हमेशा पॉइंट ऑफ टाइम होता है, आविष्कार हमेशा पॉइंट ऑफ, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए क्या लगाते हैं? सिंस, फॉर, फ्रॉम, सिंस। तो बोलो यहां पे सिंस आएगा कि नहीं आएगा? तो छठा के सी हुआ आंसर। द, अब आगे दिया the a gift of science, तो द गिफ्ट ऑफ साइंस। अब बताओ कि गिफ्ट, कोई भी गिफ्ट, बोलो कोई भी गिफ्ट कॉस्टली होता है, इनएक्सपेंसिव होता है या मार्वेलस होता है? कितने बच्चों को मार्वेलस लग रहा है? दस पंद्रह बच्चों को। कितने बच्चों को कॉस्टली लग रहा है? उठाओ, डरो मत।
कितने बच्चों को इनएक्सपेंसिव लग रहा है? अब सब दहशत में आया हुआ है। अब इसी को दिमाग कहते हैं सिक्स सेंस। एक बात तो अपने ऊपर सोच लो ना, कोई तुम्हें गिफ्ट दिया पैकेट में बंद है, ये बताओ गिफ्ट जब तुम खोलते हो तुम्हारे अंदर जो खुशी मिलती है, ये सोचे कि बहुत महंगा गिफ्ट दिया होगा, या ये सोचे गिफ्ट है तो मार अंदर से आनंद मार्वेलस। तो गिफ्ट हमेशा मार्वेलस होता है, चाहे एक रुपये का हो चाहे हजार रुपये का।
फैबुलस का सेंस कहाँ पर आता है? फैबुलस ऑप्शन नहीं है, बट उसका भी यूज अगर कहाँ पर ना मार्वलस का स्थान ले सकते।
फैबुलस ऑप्शन में कहाँ है? सेम होता है, शानदार। तो यहाँ पे इनएक्सपेंसिव तो होगा नहीं, कॉस्टली होगा नहीं, बचा क्या? मार्वेलस। तो आंसर क्या हो जाएगा? मार्वेलस। अब अगला कहता है तुम्हारा आठ नंबर क्वेश्चन कहता है लाइफ एंड कंफर्टेबल। अब जो चीज मार्वेलस होगा बोलो एक्साइटिंग हुआ कि नहीं होगा, कि डल होगा, एमलेस होगा, एक्साइटिंग होगा। यानी जो चीज मार्वेलस है वो एक्साइटिंग ना होगा। नया नया गद्दा लाते हो बिछाते हो बेड पर तो लगता है जल्दी से सो के देखें कैसा है, है ना, एक्साइटिंग है, है ना जी। नाइन नंबर क्या कहता है? At the same time, but science has at the same time phrase हो गया जी। At the same time, in the same time होगा नहीं, विद इन द सेम टाइम होगा, बचा क्या? एट द सेम टाइम। समझा बाबू? दस का इसमें आंसर सबका दिया हुआ है, तो जो टेक्निक दे रहा हूं समझ में आ रहा है तुमको? तो ऐसे ही तुम्हें पूरा चीज पढ़ना है, बनाना है। तो आप जब अगले वीक में मुझसे मिलेंगे तो आपको पैसेज सात तक, मतलब टेस्ट वन में टोटल सात पैसेज है, ये सात पैसेज आप बना करके लेते आएंगे। इलेवन, इलेवन में हो जाएगा दैट। क्यों भाई? क्योंकि पीछे की बात कर रहा है, तो पीछे की बात के लिए दैट, प्रेजेंट की बात के लिए this, that jet lag, that jet lag की बात कर रहा है, दैट मतलब पास्ट की बात, इसलिए दैट आ जाएगा। ठीक है बाबू, तो आपको क्या करना है, किताब फिर से देख लो, इस किताब में से एक से सात तक पैसेज बना के आपको लाना है, और अगले बार जब वीक में आओगे, है ना, बाकी कल से आपका जो क्लास चल रहा था कंटिन्यू चलता रहेगा। क्लियर? थैंक यू, कल मिलते हैं।